दोस्तों ये है बोश का Double Door refrigerator, देख लीजिए कैसी लुक है इसकी। इस तरह का refrigerator है ये। और इसका जो मॉडल है ये भी देख लीजिए, पास लेके आ जाता हूँ तो ये आपको मॉडल भी नज़र आ जाएगा। ये थर्ड नंबर पे K D N four three U B three zero one, ठीक है जी। और इसमें अब क्या प्रॉब्लम है, इसमें cooling जो है नहीं हो रही है। और इसमें क्या हो रहा है कि यहाँ पर जो पीछे फ़ैन है वो नहीं चल रहा है, कन्वेक्शनल फ़ैन जिसको बोलते हैं, जो हवा को नीचे भी फेंकता है और यहाँ भी, लेकिन ठंडा कर रहा है। लेकिन दूसरा प्रॉब्लम क्या है कि बर्फ़ नहीं जमती, ठीक है, बिल्कुल पास में रखोगे तो जमेगी, अदरवाइज़ बर्फ़ नहीं जमेगी। और नीचे क्या प्रॉब्लम आती है, यहाँ पे cooling ज़ीरो है, तो चीज़ें जो है पानी छोड़ रही हैं, ख़राब हो रही हैं। तो ये प्रॉब्लम है इस फ़ैन की। अगर ये फ़ैन पीछे इसके अंदर फ़ैन है और अगर ये ख़राब है तो समझ लो कि आपका जो refrigerator है वो cooling नहीं करेगा, चलेगा ज़रूर, चल रहा है ये श्योर है। क्योंकि ऐसे ना, ये देखो ऐसे ये हवा आ रही है, ये देखो आ रही है, ये देखो ठंडी ठंडी हवा आ दिख रही है आपको। तो यहाँ पर दो स्क्रू होते हैं, वन और सेकंड is to. इनको दोनों को खोल के यहाँ से पकड़ के इसको खींच लीजिए। फ़ैन इसके अंदर लगा होता है, इसके बॉक्स में चारों तरफ लॉक्स होते हैं, उनको खोलने के बाद अंदर जो मोटर होती है वो अंदर की तरफ से स्क्रू होते हैं, तो उनको खोलने के बाद फ़ैन जो है ओपन हो जाता है। अब मैं एक चीज़ आपको स्पेशल बताना चाहता हूँ जिसके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है। अगर तो ये फ्रिज आपका वारंटी में है तो इमीडिएटली कॉल कीजिए सर्विस सेंटर को और refrigerator की जो मोटर है वो आप चेंज करवा सकते हो। अदरवाइज़ अगर आपकी वारंटी में नहीं है तो फिर साढ़े आठ सौ रुपया सर्विस चार्ज है और सोलह सौ के आसपास जीएसटी लगाकर मोटर पड़ती है। तो आप लगा लीजिए, कैलकुलेट कर लीजिए, सोलह सौ प्लस साढ़े आठ सौ रुपये कितना बना, ठीक है जी। मेरा refrigerator आउट ऑफ वारंटी है और मैंने कॉल की थी, उन्होंने मतलब सर्विस आके चेक किया, साढ़े आठ सौ रुपया लिया और बताया कि मोटर ख़राब है, मोटर चेंज होगी और सोलह सौ रुपये की आएगी। मैंने कहा ठीक है जी, ओके कर दीजिए, जब मोटर आ जाएगी मैं पेमेंट कर दूंगा, आप लगा दीजिए, चेंज कर दीजिए। लेकिन जी आप मानोगे इनकी सर्विस पूरे पैंतीस दिन तक मेरे पास ये फ्रिज के लिए मोटर नहीं आ रही थी, समझ गए। तो पैंतीस दिन मैंने वेट नहीं किया, उसका मैं सोल्यूशन बताऊंगा। और मैंने सिर्फ पंद्रह दिन किया। बड़ी पता है घर में प्रॉब्लम होती है, जब गर्मियाँ होती हैं तो हम बिना फ्रिज के रह नहीं सकते। सर्दियों में तो काम थोड़ा बहुत चल ही जाता है, लेकिन गर्मियों में आप जो है कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते। तो फिर मैंने क्या किया, ये भी सोल्यूशन ले लीजिए।
ये इस तरह की मोटर है दोस्तों, मैंने जब निकाली तो इस तरह की मोटर है ये। आ, ये शायद आज क्लियर हो जाए। ये देखिए पच्चीस सौ R P M R और आर पी एम पर मिनट की है रोटेशन, और थ्री वाट की है, डीसी है, नाइन वोल्ट डीसी, ठीक है जी। और इसकी पिन देख लीजिए, पिन इस तरह की थी इसकी। ये देखिए तीन पिन है, रेड, वाइट और येलो। येलो जो है ग्राउंड है, इसलिए टेंशन नहीं लेना, ये ग्राउंड का काम करती है, कार्ड में लगी होती है। तो इस तरह होती है ये, ऐसे पिन लगती है ऐसे इसकी। ये ये देखो ना नोब, ये ऊपर वाली, ये लॉक के लिए है, ठीक है। आप इसको इस तरह से देखेंगे, ठीक है। मैं इसलिए बता रहा हूँ, अभी देखना। अभी ये वाली मोटर जो है मेरे को मार्केट में नहीं मिली मेरे शहर के हिसाब से, काफ़ी मतलब सर्च आउट किया। उसके बाद मैंने ये गोदरेज की मोटर है साढ़े आठ सौ रुपये की, और इस ये भी तीन वोल्ट डीसी की है। और इसका भी पिन देख लीजिए, इसमें सिर्फ दो पिन आती हैं, ऐसी हैं। देखिए रेड ऊपर है, ये आप देख लीजिए, ध्यान रखना। ये लॉक जो है ना, ये लॉक ऊपर को है। और अगर आप लेने जाओ ना, मेरा वीडियो देख सकते हो, वहाँ से उनसे दिखा के ले सकते हो। गोदरेज की है तीन और डीसी वोल्ट है। और ये देखो रेड ऊपर है, वाइट नीचे है। तो ऐसे ही ये वाला और ये वाला दोनों देखो सेम है। तो आप ये मोटर लगा सकते हो, ठीक है जी। ये मैंने किसी से लेके आया था चेक करने के लिए, अभी वापस करनी है, फिर मैं नहीं ख़रीद लाया था। तो अभी तक मुझे आलमोस्ट पाँच महीने हो गए वीडियो अब बना रहा हूँ। तो फर्स्ट क्लास चल रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं, मतलब refrigerator में आई किसी तरह की भी, जो सिस्टमेटिकली चलना चाहिए फ़ैन को उसी तरह चल रहा है। तो आप भी अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो बेझिझक मार्केट से ये उठा के लगा सकते हो। तो वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you so much.